Good morning children. कल हम लैंड के बारे में पढ़ रहे थे, आज हम उसी को वापस रिपीट करते हैं। Land. We live on land, हम लैंड पे रहते हैं। Our houses are built on land, हमारे घर लैंड के ऊपर बने रहते हैं। Land is not the same everywhere, जो लैंड होता है वह हर जगह एक जैसी नहीं होती है। Low and level land is called the plain. Low and level land को प्लेन कहते हैं। मैं कहने का मतलब लो मीन्स नीची और एकदम प्लेन समतल जगह को प्लेन कहते हैं। Most of the people live on plains, ज़्यादातर लोग है ना प्लेन्स पे रहते हैं। Cities and towns are usually built on plains, शहर और गांव ज़्यादातर प्लेन्स पे बने रहते हैं। जो समतल भूमि होती है ना उस पर बने होते हैं। ये है प्लेन, ध्यान से देखो, ये एकदम सिंपल है, flat. Very high areas with steep slopes are called mountains. Mountains ये होते हैं ऊंचे ऊंचे पहाड़ होते हैं बहुत, जैसे बहुत हाई एरियाज, बहुत ऊंची एरियाज पे विद स्टिप्स, ऊंचा नीचा ऊंचा नीचा, जैसे सीढ़ियाँ होती है ना ऐसे ऊपर ऊपर फिर ऊपर चढ़ते जाओ फिर ऊपर चढ़ते जाओ, जैसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे स्टेप्स बनी रहती है। स्लोप्स आर कॉल्ड माउंटेन्स, इसको माउंटेन्स कहते हैं। Low and between mountains is called the valley. जो लो लैंड, जो नीचे की ज़मीन होती है और माउंटेन्स होते हैं उनके बीच की जो जगह होती है, जैसे ऊपर माउंटेन्स हैं फिर उसके बाद में प्लेन जगह आ गई, फिर ऊपर जगह चल गई, ये ऐसे मैं आपको इसमें बताती हूँ। ये ऊपर चल गए बहुत, ये हील आ गई, फिर प्लेन जगह आ गई, फिर हील आ गई, फिर प्लेन जगह आ गई, तो इन सबको हम क्या बोलेंगे? वैलीज। क्या बोलेंगे? Valleys. Low mountains are called hills. और जो लो माउंटेन्स होते हैं उनको हम हील कहते हैं। हाँ, आपने देखा होगा हम बूंदी में रहते हैं, हमारे चारों तरफ हील है, तो जो छोटी छोटी पहाड़ियाँ होती है ना उनको हील कहते हैं। The upper part of the mountains is covered with snow. जो माउंटेन्स का अपर पार्ट होता है वो किससे कवर्ड होता है? स्नो से, बर्फ से। The weather is very cold here, और यहाँ का टेम्परेचर बहुत, मतलब वेदर बहुत कोल्ड होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे होते हैं। It is cool even in summer. ज़्यादातर लोग गर्मियों में जाते हैं क्योंकि वहाँ पर बहुत ठंडक होती है, वहाँ पर गर्मी में भी कूल होता है। So people go to hill station in the summer, इसलिए।